Hello dosto sawagat hai aapka aapke YouTube channel electrical walla में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज का हमारा टॉपिक है कि plug का पिन चिरा हुआ क्यों रहता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ना, plug का पिन चिरा हुआ रहता है। आपने कभी सोचा है ऐसा क्यों होता है? बेवजह तो नहीं होता होगा ना, हर चीज़ होने के पीछे एक वजह है। तो आज हम उसी पे बात करेंगे कि plug का जो पिन होता है वो चिरा हुआ क्यों रहता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं plug हमारा टू पिन में आता है और थ्री पिन में। तो यहाँ पे हम टू पिन देख लेते हैं, ठीक। ये हमारा plug है, उसके ये दो पिन है, ये हमारा plug और इसके दो पिन, ठीक, इस तरह का चिरा हुआ रहता है। तो ऐसा क्यों रहता है उसको देखने से पहले हम देखते हैं, ये हमारा ब्रास का होता है, ठीक, ब्रास यानी कि पित्तल, और ये प्लास्टिक जो हमें current लगने से बचाता है। ये ब्रास का भी हो सकता है और ज़्यादातर ब्रास में ही ये बीच से फटा हुआ रहता है। एल्युमिनियम का भी होता है लेकिन उसमें ज़्यादातर आपको फटा हुआ नहीं मिलेगा, यानी कि चिरा हुआ नहीं मिलेगा। और जब हम plug खरीदने जाते हैं तो क्या कहते हैं, एक रेटिंग होती है plug की। ऐसा थोड़ी है कि नॉर्मल सा plug हम मोटर में भी लगा देंगे तो मोटर भी चलेगा, चलेगा थोड़ा देर चलेगा, उसके बाद क्या हो जाएगा, वो जल जाएगा। तो plug की हमेशा रेटिंग होती है जो एम्पियर में होती है, ठीक है, five ampere, two ampere, three ampere, जो भी हो आप, यानी कि आपका जैसा लोड है उस तरह का आप plug सेलेक्ट करते हैं। और यहाँ पे क्या करते हैं अपन, लोड लगा देते हैं, ठीक, ये लोड लगा देते हैं और इस plug को हम socket में घुसाते हैं। ये हमारा socket होता है कुछ इस तरह का, ठीक। तो अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि ये जो plug है उसका पिन चीरा हुआ क्यों रहता है। तो इसके मुख्य दो रीजन है। एक तो है हमारा टाइट कनेक्शन, यानी ये चीरा हुआ रहने की वजह से टाइट कनेक्शन होता है, ठीक। और दूसरा है हमारा हीट से बचाता है। अब देख लेते हैं ये होता कैसे है। तो सबसे पहले अगर बात करें तो ऐसे जो पिन आते थे वो पहले आते थे, अब मॉड्यूल आ रहे हैं, मॉड्यूल में ऐसे पिन नहीं आते हैं, पहले ये आते थे। और पहले का जो हमारा socket होता था कुछ इस तरह का होता था। तो क्या होता था कि ये जो socket था इसका जो होल था वो थोड़ा कम होता था और ये जो पिन है वो थोड़ा ज़्यादा मोटा होता था। तो क्या होता था, जब हम इसमें प्रेस करते थे तो पिन तो ऐसे है ना, ऐसे करके है हटा हुआ, जब प्रेस करेंगे तो एक आपस में जुटेगा और उसमें घुस करके ये एक आपस को टाइट कर देता है एज ए स्प्रिंग। मान लेते हैं इसको हमने ऐसे लगा दिया और इसके बीच में स्प्रिंग कर दिया है, तो ये दोनों आएगा एक आपस में, उसके बाद फिर अंदर जाएगा और जितना जगह मिलेगा फिर अपनी जगह पे पहुंच जाएगा।
तो ये मेनली जो फटा हुआ है मेनली उसी तरह का काम करता है, एज ए स्प्रिंग की तरह काम करता है। तो उसमें जाने के बाद ये एडजस्ट हो जाता है और टाइट हो जाता है, तो टाइट कनेक्शन हमें देता है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि टाइट होने से क्या फ़ायदा है। तो टाइट होने से क्या फ़ायदा है, यहाँ पे देखिए, मान लेते हैं ये आपका phase जा रहा है, ठीक है, और ये neutral जा रहा है, ठीक, यहाँ पे phase और neutral जा रहा है। आप इसमें कोई लोड कनेक्ट करते हैं, मान लेते हैं आप एक बल्ब कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, अगर ये टाइट कनेक्शन नहीं होगा, लूज कनेक्शन होगा, तो क्या होगा, स्पार्क होगा, और स्पार्क की वजह से इसमें आग भी लग सकता है, यानी कि ये तार जल सकता है। तो इसीलिए हम plug कभी भी टाइट ही लेते हैं। टाइट की वजह से क्या होता है, स्पार्क नहीं होता है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि हीट कैसे होता है। तो हीट कैसे होता है, तो मान लेते हैं यहाँ पे आपने एक लोड लगा रखा है जो हीटर है, ठीक है, हीटर है, तो वो हीटर क्या करता है, current को हीट में बदलता है, गर्मी में बदलता है। तो जहाँ तक कि आपका अगर ये लोड हीटर है और वो अपने आप को हीट कर रहा है, तो इससे जुड़े हुए जो वायर है वो भी हीट होगा, और वो जो मेन plug है जिससे सप्लाई आ रहा है वो भी हीट होगा। तो ब्रास की एक प्रॉपर्टी क्या होती है कि अगर ये हीट होता है तो एक्सपांड होता है, यानी कि ये जो पिन पतला है ना, हीट होने के बाद थोड़ा सा मोटा हो जाएगा, इसकी ये प्रॉपर्टी है। कभी-कभी क्या देखते हैं कि ज़्यादा हीट होने की वजह से क्या होता है, जल गया होता है उस तरह का, तो उससे बचाने के लिए हम ये बीच में चीरा दे देते हैं। उससे क्या फ़ायदा होता है वो देख लीजिए। मान लेते हैं कि यहाँ पे हीट आया, ठीक, हीट तो होगा ही, ऑब्वियसली हीट होगा। तो यहाँ पे हीट आने के बाद मान लेते हैं ये हमारा एक plug है कुछ इस तरह का, ठीक है, और एक plug है इस तरह का जो हम अभी पढ़ रहे हैं। तो क्या होता है, इसमें एक ही भाग है तो ये पूरा हीट हो जाएगा, क्योंकि वो सॉलिड स्टेट में है, पूरा हीट हो जाएगा, तो इसको ठंडा होने भी, भी ज़्यादा टाइम लगेगा। लेकिन ये दो भाग में बटा हुआ है, एक इधर और एक इधर, बीच में हवा जाने का जगह है। तो क्या होगा, ये गर्म तो होगा लेकिन बहुत ही जल्दी ठंडा हो जाएगा। तो उससे क्या होगा, हमारा जो ये वाला भाग है, इस तरह के जो प्लास्टिक होते हैं वो जलने से बच जाएगा। हमारे जो पहले के socket आते थे और जो पिन आते थे वो अलग तरह के थे, लेकिन आजकल क्या होता है, हमारा जो मॉडल socket आता है वो अलग होता है। उसमें क्या होता है कि जो ये होल होता है ना, उसके ऊपर ही कैप लगा रहता है, ठीक है, और उसके अंदर नीचे से और ऊपर से स्प्रिंग जैसा कुछ लगा रहता है। उसमें क्या होगा, आजकल के जो मॉड्यूल आते हैं उसमें हम एक वायर घुसाएंगे तो नहीं घुसेगा क्योंकि वो मुड़ जाता है, ठीक है। और उसमें plug घुसाते हैं तो आजकल के plug में कुछ इस तरह का नहीं आता, वो नॉर्मल सा इस तरह का plug आ जाता है, ठीक है, वो आसानी से घुस जाता है। अब आसानी से घुस जाता है तो इसमें टाइट कैसे होता है, तो टाइट कैसे होता है, ये socket के अंदर ही वैसा सिस्टम प्रोवाइड कराया गया है। स्प्रिंग दोनों तरफ लगा दिया गया है, जब हम इसमें डालते हैं तो स्प्रिंग ऊपर चला जाता है और जब डला जाता है तो अपनी जगह पे फिर दोनों तरफ से इसको टाइट कर देता है। तो इसीलिए आजकल जो नया है वो इस तरह का plug आता है, पुराने हमारे इस तरह के plug आते थे। और एक चीज़ और है ध्यान देने वाली बात, जहाँ पे एसी सप्लाई आपका होगा ज़्यादातर ये plug आपको मिलेगा, यानी कि जिसमें ज़्यादा लोड होता है वहाँ पे ऐसे plug देते हैं। ज़्यादा लोड होगा तो ज़्यादा हीट होगा और ज़्यादा हीट होगा तो आग लगने का ज़्यादा खतरा होता है, ठीक है। तो इस तरह के plug देते थे हमारे एसी में। डीसी में हम कभी भी देखेंगे तो हमारा इस तरह का plug नहीं होगा, हमारा इस तरह का plug होता है जिसमें चिरा हुआ नहीं रहता है। जैसे आप मोबाइल चार्जर ले लें, आप अपना टेलीविज़न का plug ले लें, आप कंप्यूटर का ले लें, तो उसमें ये चिरा हुआ नहीं रहता है, क्योंकि उसका लोड कम है तो उसका अगर कनेक्शन लूज भी होता है तो उतना स्पार्क नहीं करेगा और स्पार्क नहीं करेगा तो आग नहीं लगेगा। तो इसलिए डीसी में नॉर्मली हमारा सिंपल सा इस तरह का plug यूज होता है, उसमें चिरा हुआ नहीं रहता है। तो यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, जहाँ पे लोड ज़्यादा है वहाँ पे ये चिरा हुआ मिलेगा। उससे क्या होगा, इसका टाइट कनेक्शन होगा और टाइट कनेक्शन होगा तो स्पार्क नहीं होगा। तो I hope आप लोगों को अच्छी तरह पता चल गया होगा कि plug के बीच में चिरा हुआ क्यों रहता है। फिर भी कुछ रह गया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। और अगर हिंदी में electrical के वीडियो देखना पसंद करते हैं तो मेरे channel को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।